उपूद घाद प्रशिषति चरन मारुतो मध्यमार्गे यावत बिन्दू नभवति द्रडं प्राणवात प्रबंधात यावत ध्याने सहज सदशं जायते नईवत त्वं तावज ज्ञानं वदतित दिदं दंभमिथ्या प्रलापह आपनी ग्ने, धे अने उपास्य मुर्ती श्री स्वामिनारेन भगवाने श्री मुखे कहिऊ छेजे संप्रदाईनी पुष्टी तेना शास्त्रती जथाई छे दरिक संप्रदाई मा पामर, विशाई, मुमुक्षू अने मुक्त जीवो होई छेज तेम आपना श्री स्वामिनारेन संप्रदाई मा पण, ते उपरांत सात धामुना मुक्तो पोताना आत्यंतिक कल्यान माटे आवे छे, ए विशेश छे मोटा अधिकारीनी जवाबदारी पण मूटी जे मुर्तीना दर्शन फक्त अक्षर धाममा पोताना परम एकांतिक मुक्त जे पोताने समीपे रहा छे, ते तथा अनादी मुक्त जे मुर्तीमा रस्वस रहा छे, तेमनेज छे बिजा कोईने ए मुर्तिना दर्शन नथी एवी अगम्य, अकडित, अध्वेतिय मुर्ति ए उत्पत्ती स्थिती प्रलैना करता कहवाता अक्षर कोटी, ब्रह्म कोटी, इश्वर कोटी, अने तेमना ताबाना मुक्त जीवो, तेमज माया बद्ध जीवोनों मोक्ष करवा माटे आ मनुष्य लोकमा दर्शन दिधा, ते केवडी वाद, किडी कुंजरनों मेडाब जीवन जानूछू, क्या अमेने क्या आब जीवन जानूछू वड़ी कहिू छेजे, स्वकिया वतारा स्तदियाम्ष्च भक्ता, निजोपासना ग्नानमा बुध्यतेशाम, तथा स्वधामा धिनेतुम् विचित्यागतो, श्रीहरी हेतु रुक्तस्चतुर्थह। एम पोताना अवतारोंने, ने तैमना भक्तोंने पोतानी उपासना ग्नान आपीने, पोताना धाम्मा लेजवा माटे दर्शन दिधा, वड़ी सौने वश करूरे सौनो प्रेरक हुँ भगवान, एम उपर कहा, ते सौने वश करवा माटे, ए सौनो कारण एवोहु एकज बीजो कोई भगवान नथी, एम पोते कहिँ छे, शास्त्र मात्रमा गुरु भाग होई छे, ते श्रीमुखे कहिँ छे जे, सच्छास्त्रो पन सत्पुरुष ठकीज समझाई छे, पन पोतानी बुद्धी थी समझाता नथी, तेमज पोतानु स्वरूप जे उपर कहा प्रमाने, पोताना मुक्तो नेज गम्य छे, तेवा सत्पुरुष जे स्वतह सिद्ध मुक्तो, ते थकीज समझाई छे, प्राप्त थाई छे, अनुभवाई छे, पन ते सिवाई, बिजा कोई साधने, कोई काडे जानी अनुभवी शकाय तेम नथी, आ कारण पणा माटे पोताना स्वतह सिद्ध मुक्तो, श्री गोपाननंद स्वामी तथा श्री परवद भाई आदी ने, पोताना संकल्प थी अहीं देखाड्या, आवा अजोड महराज ने मुक्तो ना दर्शन, स्पर्ष, सेवा, समागमनो लाब, कोटी कल्पे, कोटी साधने, कि अनेक जन्मना सुक्रूत थी मलतो नथी, केम जे, ते वस्तूज एवी अनुपमेय, अद्वितिय, अमुल्य छे, केवड कृपा साध्य छे, आवा स्वतह सिद्ध अनादी मुक्तोय, आ सत्संग रूप बगीचो बनावी, आपणने भोगववा मा आटे, श्री कृष्णार पण करियो छे, आवा बगीचाना वर्थमान समय, छिल्ला मा छिल्ला माली, ते आ लगुपन अनुभवात्मक रहस्य ग्नान प्रदाता, अनादी महमुक्त राज श्री अबजी बापा छे, तेमना नाम्थी सत्संग मा भाग्येज कोई अपरीची थाशे, छता तेओ कौण हाता, केवा हाता, तेमने सत्संग मा शूशू करियो इत्यादी बाबत बे बूल अस्थाने नहीं गणाए एक, बापा श्री कोण हाता, अक्षर धाममा श्री स्वामिनारेन भगवान नीजे दिव्य मुर्ती छे, ते मुर्ती, तथा सम्वत अढ़ार सो साड़ात रिसमा, श्री छपपईया पूर्मा प्रगट थया ते मनुश्यरूप मुर्ती, तथा तेमने पधरावेली श्री ग अनादी महामुक्त राज हाता, श्री स्वामिनारेन भगवान एकज छे, अने अनादी मुक्त अनेक छे, ने अनेक थाई छे, ने अनेक थशे, ते सर्वेने सुखना दाता छे, अने अनादी मुक्त सर्वे एकज मुर्ती ना सुख भोगता छे, ए सिद्धान्त समझावनार प्रसिद्ध स्वतह सिद्ध अनादी महामुक्त राजहता श्रीजी महराजना सकाम भक्त भ्रम्माथिलै अक्षर सुधीनी पद्वीने पामे छे अने निश्काम भक्त पोतानी समीपे परम एकांतिक अथवा पोतानी मूर्ती मा रहेला अनादी मुक्तनी पदवीने पामे छे पन भगवान श्री पुरुशोत्तम जे एक मेवा द्वितियम भ्रम्ब छे एकज छे ते भगवाननी पदवीने तो कोई पन पामी शक्ता न थी ने भग्त कोई दिवस पोताना स्वामीनी पदवीने इच्छे ज नहीं ए सिध्धान्त समझावनार प्रसिद्ध स्वतह सिद्ध अनादी महामुक्त राज हता श्री स्वामीनारेन भगवान कृपा करीने अनादी मुक्त ने रस्बस पोतानी मुर्ती माज निमगन लुब्ध राखे छे जेम दूधमा साकर रहे छे तेम छता पोते स्वामीने अनादी मुक्त सर्वे सेवक छे ने सदा साकार छे ए सिद्धांत समझावनार प्रसिद्ध स्वतह सिद्ध अनाधी महामुक्त राजहता श्री स्वामिनारैन पुर्ण पुरुषोत्तम रूप थवाथी अनाधी मुक्त थवाई छे प्रथमना 51 प्रमाणी केम जे, जे वस्तु जान्वी जोवी होई, ते वस्तो रूप थया विना ते वस्तु जोई जानी शकाती नथी, अने दास पणु पण त्यारेज सुन्धु द्रड थाई छे, ए सिद्धान्त समझावनार प्रसिद्ध स्वता सिद्ध अनादी महमुक्त राज हता, शरी स्वामिनारेण भगवान नी मुर्ती ने, अने अनादी मुक्त ने जुदा पणू, एटले सहेजपन छेटा पणू नथी, वाना तानानी पेठे एक मेक ओत प्रोद, तद्रूप, तल्लीन थवाई त्यारेज, अनु मातर छेटे नथी एम कहवाई, तेवी रिते सहज स्वभावे, सहेज पणक्षण मातर मुर्ती थी दूर न रहवाई, इटले पोते तो मुर्ती मा लुब्ध छे, अने आगना विहित सर्वे क्रिया महराज करे छे, एवो साक्षातकार इटले के लक्ष्यार्थ थाई, तेरे अनादी मुक्त नी पंक्ती मा बढ़ाए, ए सिध्धांत समझावनार प्रसिद्ध स्वतह सिद्ध अनादी महा मुक्त राज हता, श्री स्वामिनारेन भगवान नी दिव्य मुर्ती नो पोताना चैतन्यमा साक्षातकार करे, तेवा परम एकांतिक ने मुर्ती मा रस्वस जोडी, सनलगन करी, रोम रोम न एक काला वच्छिन सुख भोगबावी, अनादी मुक्त करनार प्रसिद्ध स्वतह सिद्ध महा मुक्त राज हता, ज्यार्थी प्रगट भगवान के प्रगट मुक्त मल्या, ने तेमनो द्रड निश्चय, द्रड आश्रय थायो, त्यार्थी जिकाल करम माया थी रहित करी, स प्रणादी मुक्त नी पंक्ती मां भेल्व्याज छे, इटले देह मुक्या पछी, जेवा थवानू छे तेवा कर्याज छे, पन देह मुक्या पछी, महराजने मुक्त धाम मां तेडी जशे, ने पछी एवा कर्षे, एम न मानवू, पन छते देहेज, एवा कर्या छे, एव संपोर्ण क्रुतार्थ पणु मानवो अने तेमनी प्रसनताने अर्थे आगनामा रही कथा, वार्ता, माला, मानसी पूजा, ध्यान, भजन, नियम, उपासना कर्या करवा ने मुर्तिमा अखंड रस्बस रहवाई, क्षण मात्र जुदा न पड़ाई, एम वर्तवो, छता गरीब संत हरीजन ना पण दासानु दास थे रहवू, ने बीजाजे द्रड आगना उपासना वाडा होई, तेमने पोता थी मूटा जानवा, ने पोताने तेमना थी नियून मानवू, पन छकी जावू नहीं, जेम राजाने घेर जन में, ते राजाज कहवाई, पन ज्या सुधी गादिये न बेसे, त्या सुधी राजा जेवू सुख सामर्थी न आवे, तेम साधु के सत्संगी थया एटले पोरू थाई गयू, एम मानी बेसी रहवू नहीं, परियंत तत्पर रहवू, ए सिद्धान्त समझावनार प्रसिद्ध स्वतह सिद्ध अनादी महामुक्त राज हता, बे, बापा श्री केवा हता, वचना मृतमा तेमज आ वातुना पुस्तक मा, तेमनो फोटो आपेल छे, श्री जी महराज मनुष्य रूपे प्रगड थया, तेमने नजरे देख्या, उडख्या, ने मुर्तीनो आत्मामा साक्षात कार करियो, तेमने इज महराज ने जान्या, आज जेने धामनी मुर्ती, मनुष्य रूप मुर्ती, अने प्रतीमा एकज छे, इवो दिव्यभाव आवे, तेमज तेमना वचनाम्रुत उपर थी, कारण ना कारण, सर्वो परी, सदा साकार, सर्व करता हरता जाने, ने मुर्ती सिद्ध करे, तेने महराज ने सर्वो परी भगवान जान्या कहवाई, ते वी रिते बापाश्री नो समागम करी, जेवा छे तेवा ओडख्या, ते बापाश्री जेवाज थई गया, अने आज पण तेमनी वातों उपर्थी तेओ श्री अनादी महामुक्तिरा जहता एम सव कोई नहीं शंक पणे कही शके छे। बापा श्री कहता जे वातों वर्तन करशे। ते शू जाने छे, ते करता, ते किवा छे, ते जोवू। जेम सोय केडे दोरो सोसरों चालियो आवे छे, तेम तेमना उपदेशामृत मा एक मुर्ती माज रस्वस लुपध रहो। एक मुर्ती माज जोडाओ, एक मुर्ती ज सिद्ध करू। बीजु बद्धु एक बार जानी पड़तु मुको। जेम खेडूतने करोडो रूपया मडे, तो महनत करी दाना पकववा पड़या मुके। अने जेम सूर्य उगदाज रातरी टड़ी जाई छे, तेम जेरे स्वरूप निष्ठा द्रड थाई छे, तेरे पंच विशय, परचा, चमतकार, अईश्वर्य, ए सर्व माथी सहेजेज प्रिती टड़ी जाई छे। जारे ए मुर्ती ना सुखनो भोगता थाई छे, तेरे तेने धाम अने मुक्तनू सुखपण नजर्मा आवतू नथी। आवे स्थिती थाई तेने ज अनुभव ग्णान, लक्षार्थ ग्णान कहवाई। बापा श्री कहता जे, वाच्यार्थ मां पड़या रहवू नहीं, पन लक्षार्थ करवू। इटले के माहराजने मोटा मल्या, तो तेमना जेवा थवू। जयरे पुरुषोत्तम रूप थाई, त्यारे ज पुरुषोत्तम ने, ने अनादी मुक्त ने जेवा छे तेवा जानी शके, अने पोते अनादी मुक्त थाई, त्यारे लए विक्षे पादिक, कशाई नाश पामे। लक्षार्थ ग्णानी पन तेने ज गहवाई। ज्यारे पाटे बैसी कथा करे, त्यारे ग्नानी एम समझे जे, हुँ बेठो नथी, पण महराज बेठा छे, ने हुँ बोलतो नथी, पण महराज बोले छे, ने हुँ सांभडू छो, अने जैने आग्नान हाथ न आवियु होए, ते एम जाने जे, लख्यू छे ते वंचाए आविरिते द्रड ग्नानी पण मान सन्मान ना धनी महराज ने राखे छे, ने पोता पणू सर्वे विशरी जाई छे, एकांतिक भग्त साधन कालमा उपर प्रमाणे पोता ने अकरता माने छे, ने माराद वारे महराज विचरे छे, जमे छे, चुए छे, बोले छे, प्रथ वचनाम्रुद सत्यावीसमा प्रमाणी एवु मनन राखे छे ते दर्म्यान क्यारेक गोपियोंनी पेठे ल्योकान ल्योकान एम थाई अने अवलबाई आधी बायोंनी पेठे एम पन थाई जे कहे हूँ सहजानन्द स्वामी सर्वे नोचु अंतर जामी उपर प्रमाणे मनन अने निदिध्यास राखता राखता जैरे आत्मा मा साक्षात कार थाई त्यारे तेने मुक्त संत अनुभवी कहवाई एवा संतनों महिमा श्रीजी महाराजे कहयो छेजे संत जमेते भेडो हूँ जमूरे संत भमेते भेडो हूँ भमूरे एटले महाराजनेने मुक्तने नित्य संबंध छे जुदा नथे संत जान जो मारी मुर्ती रे तेमा फेर नथी एक रती रे ए संत एटले अनादी मुक्त जानवा ते वचना मुरुत मा पण महाराजे संतने पोतानी मुर्तियो कही छे तेवा अनुभवी करता अनादी मुक्त तो अतिशैश रेष्ठ छे तेतो सदा मुर्ती मा जरस बस छे छे ने छेज तेमने जो एम पुछवामा आवे जे हाल महराज क्या छे तेशू करे छे तो ते महराजनी मुर्तीने उंचे के अडखे पढखे क्या बतावे ते आ पुस्तकना उंडा अभ्यासिनी निर्मन बुद्धीने सौपिशू अनादी मुक्त स्वयम पुरुशोत्तम रूप छे अनादी मुक्त तो सदा सुख मा जुलूब्द रहे छे ने सुख लिधाज करे छे पण ते सुख मुकी बिजो संकल्प करताज नथी बिजो तुई हस्ता मड ज्या मुर्ती त्या अनादी मुक्त होय ज्ये मुर्ती तेमच अनादी मुक्त जे वु मुर्ती बोले ते वुज अनादी बोले बापाश्री कहता जे आ शब्दतों महराजना पडचंदा छे आ स्थिती जेना समझवामा आवे छे ते बापाश्रीनी स्थिती ना शब्दों सामडी भुला पड़ता न थी अने जे भोडा छे ते भुला पडे छे अने विपरित मतीवाडा छे ते भुला पाडे छे ते महराजे कहिँ छे जे निष्चैनी वाद अटपटी छे एटले समझता न आवडे तो मुडगे थी जाई तेम थाई जेने ए स्थिती समझाई छे ते तो तेमना उपदेश वर्तननों सरवाडो करे छे एपन बापाशरी कहता जे किटलाक खोटा मुक्त ने खोटा करे ते भेडा साचा मुक्त ने खोटा मानी बेसे बाटे तपास करवा कैम जे जे साचा मुक्त होई ते पुरुषोत्तम रूपे वर्ते पण पंडे पुरुषोत्तम न थाई अने मुर्ती माज जोडे पड पोता नामा न जोडे ने महराज नेने मुक्त नो भेड स्वामी सेवक पणु द्रड करावे ते बापाश्री नी वातो ना अब्यासी ने जणायविना रहशे नहीं बापाश्री कहता जे यणनी भम्री करवी छे रांकमा थी राजा करवा छे केडीनो कुंजर करवो छे माखीनो सुर्य करवो छे पारस थी पारस करवो छे हीरे थी हीरो वेंदवो छे अरे तमने मूर्ती माज राख्या छे जे वो पर्वत भाईये यगना कर्यों हतो तेवो आ यगना छे आ मुक्तनी कृपाद रष्टीती तमें मुक्त थई रहा छो जैने आविस्थीती था आए तेने मनुष्य भाव दिभ्य भाव अवर भाव पर भाव अहीं त्यां एक थई जाई छे धामनी सभाने आ सभा एकज भासे छे अने तेने ज अनुभवी जानवो आवा अनुभवी करता स्वता सिद्ध अनादी मुक्त अतिशै श्रेष्ठ छे जें श्रीकृष्णे उद्धव जीने पोता थी अनुमातर न्यून कह्या नथी सिवाई के दाता भुपता स्वामी सिवक पणु रहे छे ए भुलुवु जोईय नहीं आवी स्थितिना शब्दो बापाश्रीनी वातों मा वखतों वखत नजरे पड़े छे बापाश्री कोण हता तेना खुलासा अनेक रिते उपर करेला छे ते वाँची बराबर पचाव्य हशे तेमने जरूर समझायू हशे जे जेवो महिमा महराज नो तेवोज तेमना अनादी मुक्त नो कहवाई जिटलू महराज जाने ने देखे तेटलू ज तेमना अनादी मुक्त जाने ने देखे वचना मुरुत मा कहिँ छे जे महराजने लईने तो आ मुक्तानंद स्वामी ने पन भगवान कहवाई एवी रिते अनादी मुक्त नो महिमा कहवामा स्वयम श्रीजी महराजनो महिमा वधारिये छिए ए भुलवु न जोईए जेम राजानी सम्रुद्धीनो महिमा कहवामा खुद राजानी मूटप सहजेज आवी जाई छे तेम अनादी मुक्तो छे ते महराजनी सम्रुद्धी छे तेमना महिमामा स्वयम महराजनों महिमा आपो आप वधे छे जेमने बापाश्रीनी रहस्यार्थ प्रदिपिका टीकावाडा वचनाम्रूत तथा आ वातों समझी विचारी वर्तनमा उतारवा प्रहतन सर्खो कर्यों हशे तेमने बापाश्री केवा हता तेमनों महिमा केवो समझवो ते बाबत अक्षरे जानवा सामभडवानी इच्छा थशे नहीं सद्गुरु श्री गुणातितानंद स्वामीनी वातोमा एक द्रश्टान्त छेजे एक भरवाडने हाथ हीरो आव्यो पछी तेने पत्थर जानी बकरीनी कोटे बांधियो पछी कोईक जवेरीये तेनी पासेती वेचातो राखी बीजा जवेरीने वेचियो त्यारे छेवटे तेनी किम्मत अमुल्य थाई आटलू अपार पणू तो मायाना पदार्थमा छे तो आतो दिव्य महराज अने दिव्य मुक्त तेमनो सुझे तेटलो महिमा कहो तो पण अपूरणाज रहवानू तेमा काई पण आश्चर्य नथी कहवत छे के भणतर नोने वणतर नो इटले के माईक विध्यानो पार नथी आटलू तो मायावादियो कहे छे वड़ी वेद पण मुल पूरुष्णो महिमा कहे वामा नेती नेती कही अटके छे तो आतो पूर्ण पूरुषोत्तम भगवान ने तेमना अनादी मुक्तनो महिमा ते कौणी अथार्थ कही शके कोई नही वचना मुरुतमा कही छे जे जेवामे महराजने जाने हाता तेवो तो मनेपन करयो छे तो पन महराज तो अपार ना अपारज रहे छे इटले जेम जे महिमा वदू वदू समझाई छे तेम तेम दास पणू सुधू द्रड थतू जाई छे ने महिमा अपार जणाया करे छे छता ए महिमानी दिश बतावी शकाई एक शिष्ये गुरूने पुछू जे हे गुरो हे कृपा निभे आपे दयाकरी मने मुर्ती मा राख्यो छे ने सुख पण आवे छे तो पण ए मुर्ती केवी छे ते बराबर कड़ी शकातू नथी ते पण यथार्थ महिमा कही शकता नथी तो जे ओ पोतानी तीवी स्थीती थाई पहला इटले के हाल महराज क्या छे शू करे छे तेनो अनुभव तो शू पण खबरेई ना होई छता महराज तो आवाज छे मुक्त तो आमज छे ए मत बाधी मिथ्या वाद विवाद करे छे ते किटली भींत भुल्या छे ते निश्पक्ष पाद वाचक व्रुंद नी निर्मण बुद्धी ने सौपी विर्मिशू इटले बापा श्री केवा हता तेमनो महिमा केवो समझवो तेनी किटलीक अन्शे जाखी करी शक्या कहवाईए त्रण बापा श्री ये शू शू कर्यू श्री जी महराजे सारंग पूर्णा सत्तरमा वजनाम्रुत मा कहुँ छे जे भक्त नी द्रष्टी जेम जेम सुक्ष्म थती जाए तेम तेम भगवान ने मुक्त नो महिमा ने अपार पणू वधुने वधु जणाया करे छे भक्त ज्यासुदी मुक्त न थाए त्यासुदी मोटा मुक्त ने मोटा भक्त जिवा जाणी जरे भक्त पोते मुक्त थाए तेरे महराजने तथा मुक्त ने उडखे साधनिक जेजे क्रिया करे छे ते पोताना मुक्ष माटे करे छे જरे સોતા સિદ儿 મુકુંગ્ત જેજે કરે છે તે બીજા જ્વોના મુક્ષ માટે કરે છે सिद्ध मुक्त जेजे करे छे ते बीजा जीवोना मुक्ष माटे करे छे बापाश्री सत्संग मा घणा यगन पारा यगन उत्सव समिया करी पामर ने विशय जीवोनों पन मुक्ष करे छे तेमज तेमना जोग समागम मा आवेला किटलाक संतहरी जनुने महराजनी मूर्तीनों साक्षातकार करावियो बापाश्री किटलाक भक्तों ने तेमना मननी वात जानी अंतर्यामी पने कही देता किटलाक ने तेमना पुर्वजन्मनी स्मृती करावी आपता किटलाक ने देहने अंते महराज साथे दर्शन दै धाम्मा तेडी जता केटलाक ने आयुश्य नहोई तोपन राखता केटलाक ना घाट संकल्प टाडी गिनान ध्यान द्रड करावता एवी घणी सामर्थी जोवामा आवती अने एकांतिक भक्तों ने वचनाम्रूत नों उंडों अभ्यास थाई ने महराज ने मोटानों महिमा सहजे समझाए ते माटे वचनाम्रूत ना खुलासा करी वचनाम्रूत रहस्यार्थ प्रदिपी का टीका करी छे गाजवेज थी दाना न पाके ने वर्साद थी दाना पाके तेम परचा चमतकार जोवा जानवा थी मुर्तीनु जेवू छे तेवू सुख न आवे ने महराजनु सर्वो परिपणू, करता पणू, साकार पणू, सुख दाता पणू ते रूप स्वरूप निष्ठा द्रड करवा थी महराजने मुक्तनों महिमा समझाए ने मुर्तीनु सुख मढ़े बापाशरी कहता जे ए मुर्तीना सुख मा पहुंचया पछी धामनू सुख ते पणुशू अने मुक्तनु सुख ते पणुशू एवू ए मुर्तीनु अलोकिक अनुपमेय ये सुख छे एज बतावे छे के तेमने चोखी उपासना यथार्थ सांख्यग्नान आपी समझावी अने ज्या सुधी समग्र मुर्ती देखे त्या सुधी जीवनी पन वृत्ती कहवाई ज्यारे मुर्तीमा सनलगन थाई रसबस थाई पुरुशोत्तम रूप थाई त्यारे जीव सत्ताए मुर्ती देखी कहवाई एवे स्थिती न थाई त्या सुधी योग सिद्ध करया करवो जे मने महराज मणया त्यार्थी मुर्तीमा राख्यो छे ने बोले छे, चाले छे, ते महराज करे छे एवो मनन राखवो ए लटक योग कड़ा अने योग निंद्रा जे सूती वखते ते मुर्तीमा लुद्ध थाई सुवो एवो योग मार्ग शिखवयो अने पोते सदा ते सुख माज रहता ए उपरना शब्दो थी स्पष्ट तरी आवे छे आवी रिते द्रड योग ने सांख्यत बारा सर्वो परी उपासना समझावी पोते अद्रश थया त्यां सुधी जिवो बीचारा पोताना सर्खा केम थाई मुर्तीना सुखे सुखिया केम थाई एज बीरद ध्येई कर्तव्य सामी नजर राखी छे एम तेमनी वातोंने वर्तन उपर्थी स्पष्ट देखादू ने देखाए छे आ वखते मुर्तीनो साक्षातकार थाई जाई एवू छे आ टाने मुर्तीनो साक्षातकार नहीं करो तो पछी कौन करावशे माटे आ करो, आ करो बिजू सर्वे पडियू मुको जरे द्रड उपासना द्रड स्वरूप निष्ठा थाई छे त्यारे धर्म ग्नान वैराग्य भक्ती आदी सगडा गुणू संपूर्ण रिते सहज स्वभावे अखंड रहे छे जे ते प्रकारे जीवोने माहराज ने मूटा जेम छे तेम उडखाई अने सर्व ए मुर्थीमा निमगन रहे एज तान हातू बापाशरी मुख्यत्वे निष्चाई महिमा, आगना अने उपासनाना बढ़नी वातो घणी करता एक जीवने उगारो तो एक ब्रह्मांड उगार्यानू पुण्य थाई कारण के तेने चोरा सीमा अनन्तवार मरवू अने अवतर्वू पड़े ते मटी गयू एम ब्रह्मांड उगार्या जेटलू पुण्य कहिू छे एवी जिरीते अमने कोई खतरावशो नही अरामना सम खाई बेठा छो द्रव्य मातो स्तरीपन भेगी आवी गई माटे ते पापने तो राखवू ज नही जयारे कोई माहराजने मोटानी बांधेली धर्म मर्यादानो भंग करे तेरे पोते घणाज दिलगीर थेई जता अने ते पोतानो संबंदी होई अथवा बीजो कोई पण होई तो पण तेनो पक्ष नही राखता धर्मनो पक्ष राखी तेने प्रायश्चित आपता अपावता एवो तेमनो धर्म पाडवा पड़ाववानो आग्रह हतो सवाल ए थाई छे के सत्पुरुष्णो महिमा यथास्थित कौन कही शके उत्तर जेटलो सहलो छे तेथी विशेश मुष्केल समझवामा छे मोटी वस्तू नानी वस्तूने यथास्थित जाने देखे पण नानी वस्तू मोटी वस्तूने यथास्थित जानी देखी शक्ती न थी तदनुसार अनाधी मुक्त नो यथास्थित महीमा स्वयमश्री स्वामिनारेन भगवान एकज समझावी शके अथवा तेमना अनाधी मुक्तो जे असंख्य चे ते पैके कोई पण एक बराबर समझावी शके अथवातों महराजने मूटानी कुरूपाथी तेमना सर्खी स्थिती थाई होई ते समझावी शके आ वात जे अनुभव करी सिद्ध करे तेने जरूर एम जणाई जे अनादी मुक्त अहीं देखाई तो पन तेवों मुर्तीमा रहया थकाज देखाई छे जेम प्रुथवी जणमा रही छे ने बहार देखाई छे तेम अनादी मुक्त ते सुखमा लुबदज छे ने श्रीजीनी इच्छाथी मनुष्य रूपे देखाई छे तेमने तो एक महराजज करता छे वचनाम रुथमा कहिऊ छे जे सत्पुरुष्य सर्खी स्थिती थया विना सत्पुरुष्य नो महिमा बराबर जणातो नथी अने महिमा जान्या विना स्थिती पन थती नथी माटे जेम बने तेम सत्पुरुष्य जे स्वताह सिद्ध अनादी मुक्त तेमनी साथे हेत करी महिमा समझवो तेमने जे युक्ती लटक मंत्र आप्यो होए ते मनन निदी द्यास करी तेमना सर्खी स्थिती करवी ए ध्येई जे मुमुक्षु राखे तेज सत्संग मा दिन प्रती दिन आगलवदे छे अने अनादी मुक्त एक अयूतत्व छे ते बराबर समझी शके छे आवी स्थिती थवानी लटक उपाय रस्तो महामंत्र अनेक अनुभव सिद्ध युक्तियों साथे आ वातों मा नजरे पड़े छे माठे आ पुस्तक छते देहे बापाश्रीना शब्दों मा कहिए तो छ मासनी अंदर मुर्ती सिद्ध करवी होई एवा मुमुक्षुनेज उप्योगी अने रस्तदायक थई पड़शे कहवानी जरूर नथी के आवी मुमुक्षुतामा धर्म, ग्नान, वैराग्य, भक्ति आदे गुणों सिद्ध करी एक मुर्ती आकारे व्रुत्ती थई होई अने अर्थ साध्यामी वा देहम पात्यामी एवी श्रद्धानों जे मुमुक्षुमा जन्मत हयो होई एवा मुमुक्षुनेज आ संग्रह रस्तदायक थशे आवी मोटी तैयारी करनार मा केवा केवा लक्षणों गुणों नी आवशक्ता छे अने ते गुणों कया कया ते जानवो ज जोईए अने तेने ज मुमुक्षु जानवो हवे मुमुक्षु कौने कहिए ते विजारिये 1. तेज मुमुक्षु खरो के जे केवड पोतानु नाम रोजे रोजनु राखे छे 2. तेज मुमुक्षु खरो के जे पोताना दोशनेज जाने छे ने टाडवा तन्तोड यतन कर्या करे छे 3. तेज मुमुक्षु खरो के जे श्रियांसी बहु विग्णानी सारा काममा सो विग्णा एक एहवत समझी चाड़ी चुगली निंदा टीका कुथली आदी मनो विकार ने तिलांजली आबी एक मुर्ती नोज साक्षातकार करवा मन्यु रहे छे 4. तेज मुमुक्षु खरो के जे पोताना उक्त ध्याईमाज निमगना रहे छे 5. तेज मुमुक्षु खरो के जे श्री स्वामी नारेन भगवान छे श्री गोपाननिन्द स्वामी आदी अनादी मुक्तो छे एवो जानी ने केवड बीजा आगळ तेवी वातो करी त्रुप्ती नथी पामतो पन वर्तनमा उतारवा यतना करे छे च, तेज मुमुक्षू खरो के जे अनादी मुक्तना लक्षण जानी तेवा पोतामा आव्या छे के नहीं तेनी जे एक जिनता राखे छे साद, तेज मुमुक्षू खरो के जे पामर अने विशय जिवा जिवो माधी पन एकला गुण नेज ग्रहन करे छे आठ, तेज मुमुक्षू खरो के जे पोताना बरोबरिया साथे स्नेहने मित्राचार राखे छे नव, तेज मुमुक्षू खरो के जे पोता थी नाना जे विशय ने पामर जिवा जिवो तेमना अवगुण ने जोता छता तेमना प्रत्य दया राखे छे ने हेतने मायाडू द्रश्टिये तेमने जुए छे दस, तेज मुमुक्षू खरो के जे पोता थी मोटा होय तेमना आगण स्तब्द रही एक चित्ते तेमनी वाणी वर्तननू अवलोकन करी पोताना जीवन साथे सरखावी पोतानी ज कसोटी कर्या करे छे अग्यार, तेज मुमुक्षू खरो के जे जीवे त्या सुधी कोईनो गुरू थतो नथी बार, तेज मुमुक्षू खरो के जे जीवन परियंत शिष्य सेवक दासानू दास थाई सत्चंग मा रहे छे श्रीजी महराजे कहिू खे जे, दासना दास थाई जे रहे सत्चंग मा भक्ती तेनी भली मानिश, राचिश तेना रंग मा वडे सदगुरू श्री मुक्तानंद स्वामिये कहिू खे जे दास तमारा दास नो, दास नो पण दास एक केवू निर्मानी पणू एज खरी मुमुक्षुता जानवी, मने राखो नाथ आजूर, एवर मागो छू, आवा मुमुक्षुने आ पुस्तक एक खारा समुद्रमा मीठी विरडी तुल्य शांती दायक थाशे, हवे रहा विश जे रातरे दिवस समागम करे छे, कथा वार्ता करे छे, पन पोते ध्यान करी स्थिती करवामा आळसू, प्रमादी रहे नारा, तेव घणे भागे बीजाना गुण अवगुण जुवामा पन रोकाई छे, आ वर्ग केवड दयानेज पात्र छे, छता जो तेवने अनादी म मुक्त नी पंक्ती मा भढ़वू होई, अनादी मुक्त जे सुख सामर्थी ने प्रकाशनों अनुभव करे छे, ते सुख लेवू होई, तो तेमने संग शुद्धी ने निर्दोष बुद्धी करवी अति आवशक छे, आवी बुद्धी मिढववानी राजा चावी एक छ अने ते आ रही, जेने वापर्वी होई ते भले वापरे, प्रथम तेने श्री स्वामिनारेन भगवाननी श्री घंश्याम महराजनी उभी बैठी, गमे ते मुर्ती जेमा पोताने अतिशैस नेह होई, ते मुर्ती आगड़ शांत चित्ते बैसी, गई गुजरी माटे फक् अल्लाक पश्चाताप करीने, नीचे मुझब विचार करया करवो, ते विचार नू मनन चाले, ते दर्म्यान बीजा कोई विचार ने मनमा पैसवा देवो नहीं एक, तुलसी जाके मुखन से, भुलै निक से राम, ताकी पग की पेनिया, मेरे तन की चाम, जे मात्र पोताना इष्ट देवनू नाम स्परण करतो होई, विजा साधन भले ओचा होई, तेने पन पोता थी अधिक मानवो बे, गिता विशे श्रीधर स्वामी, शंकराचारिय, रामा नुजा दिक अनेक विद्वानों है, जुदि-जुदि टिका करी, शास्त्र ना अर्थ समझाव्या छे, तो बचना मुर्द, तेमज आपना इष्ट देवना महिमानू कोई गमे तेवू वर्णान करे, तेमा थी समझातू नथी, त्रण, हाथी ने साथ आंधळाना द्रश्टान्त नू मनन करी, सिद्धान्त समझवो, जे जेने जेम समझाणू, अनुभवानू तेम लख्यू छे, ते वचना मुर्द मा पन कह्यू छे जे, गाईनू मुख देठू, पूछ देठू, पन समग्र गाई क पूई ये दिठी न थी, माटे जरे समग्र मुर्ती, एक काड़ा विच्छिन न अनुभवाए, त्यारे ज आपणने विजाजे बोले, लखे, ते विशे अभिप्राय आपवानू हक मडे छे, ते पहला नहीं, पछी ते विचार सिद्ध थाए, इटले मुमुक्षूता ज चित्ते, ते मुर्ती सन्मुख बैसी, गद गद कंठ अने रोमांचित गात्र थाई, एक नजरे ते मुर्ती धार्वी, एम दर्रोज, सवार सांज बब्बे, त्रोन त्रोन कल्लाक कर्या करवू, आ वातोमा धर्म, ग्नान, वैराग्य, भक्ती, आगना, उपासना दी, गण विशयो छे, परन्तु मुख्यत्वे किटलाक शब्दो, साधन दशाना, अने किटलाक सिद्ध दशाना, ते मज सिद्ध दशा पामवा माटेना जोवामा आवशे, अहीं खास विवेक द्रश्टी मी जरूर छे, अने जे विवेक द्रश्टी राखी केवड पोतानू ध्ये जे मुर्तीनों साक्षात कार करवो, ते सामीज नजर राखे छे, तेने तो अकेको बोल लाख लाख हीरानों अमुल्य थाई पडशे, परन्तु जेव अर्ध दग्द दशामा उभा रही, आगण वधवामा आड़सु प्रमादी हशे, ते संशयात्मा विनश्यती, तेम अ पुर्ण दशामा रही, पुर्ण दशानों निर्णाई, पोतानी माईक बुद्धीती करवा यतना करशे, तेने लाबने बदले हानी थवा संभव छे, तेओ जो पुर्वा पर वचनाम्रुत ना सिद्धान्त साथे, आवातों ना सिद्धान्त सर्खावी, जे सिद्धान् वचनाम्रूत साथे मड़ता मालूम पड़े, तेनुज ग्रहन करशे, ने जे नसमझाई ते माटे मुमुक्षुता राखी दास भावे जानवा इच शे, तेने समझावनार जरूर मड़ियावशे। समुद्र मद्ये जाए, तेरे उंचू नीचू सर्वत्र जड़ज देखे, पण बीजो काई देखे ज नहीं, तेम जे वहाणने द्रश्टान ते मुर्ती माज निवग्न रहे, तेने एक मुर्तीज देखा शे, ने मुर्तीज बोले छे, जमे छे, जुए छे, सांबडे छे, स तो मा बापा श्रिय कहिऊ छे जे, ज्यार्थी महराजने मोटा मड़या त्यार्थी, तमे सर्व अमारा सर्खा थई चुक्या छो, एम निश्चय द्रड राख जो, पण ज्या सुधी एवो अपरोक्ष अनुभव न थाई, त्या सुधी सिद्ध दशाप अमवानों मंत्र चालू राख जो, पण चलबे रंडी हम खाख बने हैं, इटले साधू थया के सत्संगी थया, इटले पूरू, एम मानी आलसु थै, बैसी रहशो नहीं, सिद्ध दशा न आवे त्या सुधी, छुपू नास्तिक पणू रहे छे, एव वचन सामी नजर राख जो, एवी रि करवू, पुरुषुत्तम रूप थवू, ते चालू राखवू, वचनाम रूतमा पण एमज कहिऊ छे जे, पोताना स्वरूपने जानतो जोतो नथी, तेज अगनानी, नीच छे, एम सुक्ष्म द्रष्टीवाणा मुमुक्षुने, कर्तव्य परायन तानू उपदेश आ भगवान छे, अने हुँ, तथा अनादी मुक्त सर्वे, ते मुर्तीमा रस्बस छिये, एवु श्रवण थाय पची तेनू मनन, निदिध्यास, ने साक्षातकार करवानी इच्छा थै हशे, एवा मुमुक्षुनेज, आ पुस्तक एक अनुभवी सद्गुरुनी गरज सार अनादी मुक्तो जे स्थानमा, जे स्थितिमा, अने सुखमा रहा छे, ते स्थानमा, ते स्थितिमा, अने सुखमा जेने रहवु होई, श्री गोपाणनंद स्वामी, श्री ब्रह्मानंद स्वामी, श्री पर्वत भाई, श्री अबजीबापा आदी जिवा, जेने थवु होई, तेने माटे, आ वार्ता संग्रह, एक साक् पत्कार करावनार मार्ग दर्षक नू काम करशे। ए नहीं संदेह छे। आपणने आ अमुल्य वार्ता संग्रह नू लाब मले छे। ते सर्व अनादी महामुक्त राज सद्गुरु श्री गोपाणनंद स्वामीना शिष्य, सद्गुरु स्वामी श्री निर्गुण दासच तेमना शिष्य सद्गुरु स्वामी श्री इश्वर्चरण दासचीने आभारी छे। आ उपदेशामृत नू संक्षिप्त संग्रह सत्संग्नी सेवामा निश्काम भावेत बनती त्वराये अर पन थयो जोई, सवकोई सत्संगी आनंद थी पान करशे एज सुबेच्छा अस्तु आवरुत्ती पहली संबत उग्णी सो नेव्यासी इसवीशन उग्णी सो तेतरिस परिक बड़देवदास वल्लबदास अमदावाद प्रथमा वरुत्ती प्रसिद्ध करता